ओके, तो एक बार फिर से स्वागत है आपका network nuggets की इस नई वीडियो में। और खैर ये कोई एक सिंगल वीडियो नहीं है, अगेन जैसे कि आ, आदत सी हो गई है अब हमें सीरीज़ अपलोड करते रहने की और उसमें नई नई वीडियो लाते रहने की। देखिए सीरीज़ लाने का मकसद ये रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में नंबर ऑफ़ वीडियोस के थ्रू आपको और ज़्यादा ऑसम कंटेंट हम दे पाएँ। तो ये जो सीरीज़ रहने वाली है ये एक उस मुद्दे पे है जो इनिशियली आई थिंक जब सब हमने स्टार्ट किया है ना चैनल ये, जब हम नेटवर्क ट्रेनिंग्स बाय कुलदीप हुआ करते थे तो तब से ये क्वेरीज थी कि सर network में troubleshooting मास्टरी का कोर्स डालिए ज़रा। पर मेरा जो थॉट प्रोसेस उस टाइम ये था कि एटलीस्ट मैं पहले आपको छः महीने पाँच महीने में इतना प्रिपेयर कर दूं कि बेसिक्स में आपकी एक्सपर्टीज हो बिल्कुल नेटवर्किंग की। तो अगर आप देखेंगे चैनल हमारा जिस तरह से जा रहा है पिछले छः सात महीने सात आठ महीने से, तो ऑलमोस्ट सब कुछ CCNA मास्टरी में हमने अपलोड कर दिया है, चाहे वो रिगार्डिंग इंटरव्यू के क्वेश्चंस हों, चाहे वो एग्जाम की प्रिपरेशन का मटेरियल हो, चाहे आपका वो बेसिक्स बोलते हैं ना CCNA का कंप्लीट आपका एक लेआउट हो जिसमें सारे चैप्टर सारे टॉपिक और वो सब कवर हो। तो टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज सब कुछ हमने डाल दिया ऑलमोस्ट। अब कुछ ऐसा बचा नहीं है कि जो CCNA में आपको ना पता हो ना आता हो कोई कॉन्सेप्ट ऐसा। बट अगर फिर भी अगर कुछ ऐसा है तो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा मुझे, स्पेशली इस वीडियो में मैं देखता रहूँगा कमेंट्स, ताकि उसकी जो एक आध वीडियोस बची हो हम अपलोड कर सकें। But anyway coming to this video, तो अभी मेरा आ, क्या वो है कि हम उस पोजीशन पे हैं कि जहाँ पे troubleshooting का कोर्स हम स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए सिर्फ कहना एक अलग बात है network troubleshoot करना और उसको एक्चुअल troubleshoot को समझना और troubleshoot करना प्रॉब्लम्स को, that is a different thing. यहीं से डिसाइड होगा कि कितने अच्छे नेटवर्क इंजीनियर आप हैं। देखिए आप CCNA कर लो, CCNP कर लो, CCIE कर लो, बट अगर आप troubleshoot नहीं कर पा रहे हैं, समझिए इस बात को ज़रा डेप्थ में, तो जो कंपनी जिसके लिए आप काम कर रहे हैं उसको हेल्प क्या कर रहे हैं फिर? अगर उनका इश्यू आप troubleshoot नहीं करके दे रहे हैं, उनको network को अगर आप बेहतर नहीं, देखिए एक और चीज़ समझिए, troubleshooting doesn't always mean, सिर्फ यही मतलब नहीं होता troubleshooting का कि कोई प्रॉब्लम आई उस सॉरी उसको आपने ठीक किया, नहीं, आपका जो एग्जिस्टिंग परफॉर्मिंग network है ना उसको भी आपको बेहतर दर बेहतर दर बेहतर दिन ब दिन बेहतर करते जाना, इवॉल्व होना है आपको एज ए नेटवर्क इंजीनियर और आपके network को भी। समझिए इस चीज़ को पहले दिन से ही, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या कुछ रहने वाला है इस वाले सीरीज में। तो आज ये इंट्रोडक्टरी है, लेकिन ये इंट्रोडक्शन आप याद रखेंगे, बिलीव मी। तो यस, ये जो सीरीज हम स्टार्ट करी हुई है हमने साथ में, जो एग्जाम प्रिपरेशन वाली, जिसमें हम I think 2500 something question discuss करने वाले, तो यस ये चलती रहेगी, बट साथ साथ में जब भी हफ्ते दस दिन में टाइम मिलेगा मुझे एक वीडियो बनाने का स्पेशली इसके ऊपर, तो वो अपलोड मैं करता रहूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ओके, सबसे पहले बात होती है कि एक्चुअली ये जो troubleshooting हम बोलते हैं इसका मतलब क्या है, राइट। तो ट्रबल शूट, ट्रबल फाइंड करो and shoot that damn thing, that's it. Simple है, बट सिंपल तो है लेकिन सोफिस्टिकेटेड भी है, ये समझना होगा। तो बेसिकली ये एक प्रोसेस है, आपको प्रॉब्लम ढूंढना network में, आपका network स्लो है, आपका network बिल्कुल काम ही नहीं कर रहा है, तो what exactly is the problem उसको ढूंढना है और उसको फाइंड आउट करके सॉर्ट आउट करना है, राइट। यस, ये कई बार बहुत तकलीफ देता है, रातों को जगाता है, आपका चैन छीन लेता है। बिलीव मी, आप कोई एक्टिविटी, अगर कोई अभी जॉब कर रहा हो ना, कोई एल वन एल टू, तो उसको अंदाज़ा होगा कि बॉस क्या बात कर रहा हूँ मैं। कई बार आपको ना छुट्टी ले रखी है आपने, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करना है, शादी में जाना है, बट अगर कोई ऐसी एक्टिविटी है तो आपको आना पड़ता है, बिलीव मी, ऐसा होता है। तो यस, और दूसरी चीज़ ये है कि भाई आ, भूल गया मैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर रहा था, एनीवे याद आएगा तो बताऊंगा। तो एनीवे ये जो प्रोसेस है it's a pain in the neck but it is fun. यही एक ऐसी चीज़ है networking में जो आपको networking के क्लोज लाती है। देखिए लोग सॉफ्टवेयर से इतना क्यों भागते हैं, network में हार्डवेयर में आना क्यों पसंद करते हैं, बिकॉज इट्स रियल फिजिकल, आप अपने हाथों से चीज़ें ठीक कर रहे हैं, राइट। तो को, कौन प्यार नहीं करेगा उस चीज़ से यार। देखिए आप कोई प्रॉब्लम ढूंढ के उसको सॉल्व कर रहे हैं, जिंदगियां बेहतर बना रहे हैं, तो who would not love that, I hope, right. तो इस वजह से ये है आपकी troubleshooting की डेफिनेशन एक तरह से अगर आप इसको बोलेंगे तो। देन वाई troubleshooting, तो आंसर आपको आप बोलेंगे कि ऑब्वियस सी आंसर है इसका तो कि भाई network को हम रन करते रहे उसके लिए troubleshooting है। नहीं, ये एक आ, जो बोलते हैं ना सिर्फ सर्वाइवल इंजीनियर्स हैं, ये उनके लिए आंसर है, बट हम सर्वाइवल इंजीनियर्स नहीं बनना चाहते, हमें थ्राइविंग इंजीनियर्स बनना है, right, in the point of view of earning the money and respect also. तो पैसा और रिस्पेक्ट दोनों कमानी, उस तरह का इंजीनियर बनना है, उस विजन के साथ हमें troubleshooting किस तरह की करनी है। देखिए देखिए थोड़ा सा मैंने ये दिया हुआ है इसका एक बेसिक लेआउट, इसको थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में समझने के लिए। सोच के देखिए आपकी ज़िंदगी बिना फ़ोन के नहीं सोच सकते, बड़ा मुश्किल है यार, है ना। लेकिन फ़ोन है पर इंटरनेट नहीं है, तब तो कहेंगे सर जान ले लो पर ऐसा मत करो, राइट। तो सिस्टम है इंटरनेट भी एक, और हर एक सिस्टम की टेंडेंसी होती है कि वो कभी भी ब्रेक हो सकता है। आपकी ज़िंदगी अच्छी भली चल रही है, खुदा ना खास्ता भगवान ना करे कि कभी कोई एक्सीडेंट, तो एक समझ जाइए आप क्या मैं कहना चाह रहा हूँ, and it can happen with everybody. तो network भी कोई अछूते नहीं है इससे, नेटवर्क्स भी सिस्टम है, बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। आई थिंक ऐसे सिस्टम जो हमने क्या हमारे बाप दादा परदादा ने भी किसी ने नहीं देखे होंगे इतने complex systems, except nature and life itself, right. तो उसकी तरह ये सिस्टम्स भी ब्रेक हो सकता है। तो यही वो जगह है जहां पे आती है troubleshooting. फाइंड कीजिए प्रॉब्लम्स को, उन पे काम कीजिए, बेहतर कीजिए और बेहतर करते रहिए, दैट्स इट. ओके, तो Why troubleshooting is so much important for enterprises and the big fishes. And I'm talking about कौन से बिग फिश की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, वेल मछली की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं हमारी ड्रीम कंपनीज की, जहां पे हमें जाना है साल दो साल काम करके छोटी कंपनीज में जहां सीखने को ज़्यादा मिलता है, बट अल्टीमेट गोल हमारा क्या है, किसी एमएनसी में बैठना, ठीक है। अब उनके लिए troubleshooting इतनी ज़रूरी क्यों है, किस तरह के network इंजीनियर्स की डिमांड रहती है? तो देखिए वहां पे बहुत कुछ दांव पे लगा होता है, आप सोच के चलिए। अगर आप बात करें गूगल डॉट कॉम, गूगल की, तो गूगल का सर्वर अगर पिछले दिनों की बात करें ना, एक बार डाउन हो गया था यूट्यूब, तो आप सोचिए वो एक फिनोमिना था, वर्ल्ड लेवल पे उसकी बातें होती हैं, याद रखा जाता है हमेशा। तो वो लोग नहीं चाहते, it's about their reputation, right. तो वो उसको मेंटेन करके रखना चाहते हैं। अब वो कितना पैसा नहीं पे कर देंगे ऐसे बंदों के लिए जो उनके network को 24/7 365 डेज अप रख सकते हैं। समझिए इस बात को। दूसरा, आप बात करिए एक्सेंचर जैसी कंपनीज की, एक्सेंचर प्रोजेक्ट्स लेती है like, like Google and all. तो बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो प्रोजेक्ट बेस्ड काम ही करती है, आपको प्रोजेक्ट के लिए ही हायर किया जाता है। तो उनके लिए कितना ज़रूरी है अपने कस्टमर्स के एस एल एज को मेंटेन करके रखना। एस एल ए होता है कि आप गूगल के साथ करार है एक्सेंचर का कि हम आपके लिए एक्स वाई जेड ये करके देंगे, राइट। अब वो अगर नहीं कर पाते हैं तो उसका उन्हें फाइन भुगतना पड़ता है, रेगुलेटरी फाइन्स एंड ऑल। तो हर कंपनी चाहेगी कि ये मिनिमम हो, राइट। तो उसके लिए भी ये इतना जरूरी है। तो आप देखिए पैसा, वक्त और रेपो सब कुछ दांव पे लगा होता है, इसीलिए troubleshooting is that much important. Company अच्छे इंजीनियर्स को पे करने से कभी नहीं कतराती, कभी भी नहीं, राइट। तो इसीलिए बोलते हैं कि ये एक ऐसी लाइन है, इसमें अगर आप ग्रो कर सकते हैं तो आप जितना मर्जी पैसा कमा सकते हैं दुनिया के किसी भी कोने में। Okay, so how you troubleshoot says a lot about you. कैसे इस, क्यों बोलते हैं इस, इसको ये, ये लाइन जो थोड़ी सी फिलोसॉफिकल लगेगी आपको, बट इट्स वेरी ट्रू। देखिए जिस तरह से लाइफ प्रॉब्लम्स को आप हैंडल करते हैं तो उस तरह से आपकी ज़िंदगी की क्वालिटी का पता चलता है। network में भी आप जिस तरह से प्रॉब्लम्स को हैंडल करते हैं तो उससे आपके एक कैसे इंजीनियर हैं आप, how good you are in your job, that defines that, वो उसको पता लगता है। एक तो भाई आपने देखा होगा बहुत सारे, और आप लोग अगर जॉब कर रहा है कोई कैसी भी मर्जी, आईटी नॉन आईटी, पर वहाँ पे आईटी का स्टाफ रहता ही है, तो हमेशा आप देखोगे ना आईटी के बंदे डरे सहमे से रहते हैं, राइट। क्यों? क्योंकि यार कब कोई दिक्कत आ जाए, कब बॉस कुछ कह दे। तो एक तो वो अप्रोच है। दूसरी अप्रोच क्या है कि आप इतने प्रिपेयर्ड हैं, इतने साउंड हैं आप अपनी जॉब में, अपने काम में, कि ठीक है यार, आप समझते हैं कि जो प्रॉब्लम्स है पार्ट ऑफ द जॉब है, सॉल्यूशन आपके पास है, honest solutions, long life working solutions, right. तो एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच आपके पास अगर है, आपको हमेशा पता है। देखिए कई बार ऐसे इश्यूज भी आते हैं जो अननोन है, जिसका आपको अंदाजा ही नहीं है, जो फर्स्ट टाइम होता है।
एक इंसिडेंट शेयर करता हूँ मेरे साथ किसी, जब हम शुरू में थे ना, मुझे शेयर किया था किसी ने, बट बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ यार ऐसी चीज़ें आती, और हमेशा आपको लगेगा ना जब सीसीआई कर लिया सब कुछ हो गया 10 साल बाद आज से कि आपने सब कुछ सीख लिया, सब कुछ पता है, पर तब भी कोई एक ऐसा इशू आएगा कि आपकी आंखें चौंधिया जाएगी कि हाँ सीरियसली यार ये भी हो सकता है। तो थोड़ा सा शेयर करता हूँ आपके साथ एक इंसिडेंट। दिल्ली एनसीआर में मैंने मानेसर में जॉब शुरू की थी, अपनी पहली जॉब, एंड उस टाइम पे मेरा एक सीनियर हुआ करता था, वो मेरे साथ शेयर कर रहा था। तो तभी वो एक टाइम था जब मुझे बड़ी ये इंटरेस्टिंग लगी थी जो नेटवर्किंग और आईटी लाइन, कि जो अगर आप गुड़गांव गए हो, और मोस्टली आप लोग होंगे भी गुड़गांव जॉब कर रहे होंगे या पढ़े भी होंगे काफ़ी सारे लोग, तो वहाँ पे एक ब्रिज है जो जयपुर की तरफ जाता है आई थिंक, उसके नीचे बहुत हैवी ट्रैफिक रहता है, राइट। और वहाँ पे क्या है, वो जो ट्रक्स आपने देखे हो, जो गुड्स करियर वगैरह जो ट्रांसपोर्टेशन वाले ट्रक्स हैं, जो रात को ही एंट्रीज होती है दिल्ली में, गुड़गांव में, उनकी दिन में नहीं चलते। वहाँ पे फाइबर की केबल बिछी हुई है अंडर दैट ब्रिज और रोड के नीचे से। अब दिन में तो सब स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रात को जैसे ही वो ट्रक वहाँ से गुजरना शुरू करते हैं तो उनका जो वो लोडेड तो वैसे ही है और बहुत सारे ट्रक्स पास करते हैं, तो एक पर्टिकुलर टाइम पे ना जब वो ज़्यादा उनकी आ, क्या बोलते हैं ट्रैफिक ज़्यादा रहती है, तो उस टाइम पे जो उस कंपनी के लोग थे जिनकी फाइबर वहाँ बिछी हुई है, तो आई डोंट नो वो एयरटेल का था कि किसका था, तो they keep on raising this issue कि भाई उस टाइम पे ही डाउन टाइम क्यों आता है, नेटवर्क स्लो डाउन क्यों हो जाता है। एंड सारा कुछ करके देख लिया, कोई मतलब उसका जुगाड़ ही नहीं लग रहा है, क्या ढूंढोगे जब कोई फिजिबल है ही नहीं सोल्यूशन। तो काफ़ी टाइम के बाद और आर एन डी करने के बाद सारे, अब उसके ऊपर भी आऊँगा मैं कि कैसे वो स्ट्रक्चर्ड जो अप्रोच थी उसने कैसे हेल्प किया इस चीज़ को आइडेंटिफाई करवाने में, राइट। तो इसीलिए स्ट्रक्चर्ड अप्रोच ज़रूरी है कि चाहे आपके सामने ऐसी प्रॉब्लम भी आए जिसका आपको कोई अंदाज़ा ही नहीं, आप सपने में सोच भी नहीं सकते, तब भी आप उसको ट्रबल शूट कर सको। यस, अगर आपके पास ये अप्रोच है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज वही आपके पास घिसे पिटे वही चार पांच टूल हैं, हथियार वही है आपके पास तीर तुक्के, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, राइट। तो हमें स्ट्रक्चर्ड अप्रोच के साथ चलना। तो ठीक है, एक बार देख लेते हैं ये स्ट्रक्चर्ड अप्रोच बोलती क्या है। Okay then, so what is this structured troubleshooting approach? तो एक सिस्टमेटिक और लॉजिकल तरीके से ट्रबल शूट करना नेटवर्क प्रॉब्लम्स को, that comes under your structured approach. और ये सिर्फ नेटवर्किंग में ही नहीं, मैं तो ये भी मानता हूँ कि ये आपकी डे डे टू लाइफ, जो आपकी करियर है, आपके रिलेशनशिप्स हैं, आपकी लाइक आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है। अगर आप देखेंगे तो कभी भी कोई दिक्कत आए, ये स्ट्रक्चर्ड अप्रोच के थ्रू यूज़ करना और उसको लिख के सॉल्व करने की कोशिश करना, तो आपको बहुत सारे पॉसिबल सोल्यूशंस नजर आएंगे, बिलीव मी। एनीवे, यहाँ पे देखिए जरा, दो प्रॉब्लम्स दिए हैं हमने। एक तो क्या है कि जो वॉइस आपकी वीडियो एंड वॉइस कॉल्स है, लाइक आपकी जो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग है या स्ट्रीमिंग है आपकी, उसमें डिले है, या फिर दूसरा ये टोटली डिफरेंट प्रॉब्लम और नीचे वाली टोटली डिफरेंट प्रॉब्लम है। ये क्या है कि आपके network में आपने दो राउटर हैं, ई आई जी आर पी उनके बीच में कॉन्फ़िगर्ड है, आपने रूट शेयरिंग, आपने सब कुछ कर रखा है, तो कोई प्रॉब्लम की वजह से एडजेसेंसीज नहीं अप आ पा रही है। तो देखिए दोनों तो प्रॉब्लम्स डिफरेंट है, पर अगर आप देखोगे, क्लोजली ऑब्जर्व करोगे, तो लॉजिकल जो अप्रोच है ना प्रॉब्लम ढूँढने की, इंफॉर्मेशन गैदर करने की, फिर उसको फाइंड आउट करने की, that is same. Okay, so ये कुछ ऐसा है जैसे साइंटिस्ट लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो हमें भी network को ट्रबल शूट करने के लिए कुछ उसी तरह की सिमिलर अप्रोच यूज करनी है। चलिए तो देख लेते हैं एक बार साइंटिस्ट जो एक, अ, वर्क फ्लो यूज करते हैं वो क्या रहता है। सबसे पहले आता है define question, observe, hypothesis, experiment, collect data, analyse data and then findings. Okay, एक एग्जांपल ले लो। मैं बोलता हूं कि कोई बोलता है अगर आदमी स्टैंड अलोन, स्टैंडिंग स्टिल, कभी खड़ा है, उसका वेट 50 केजी है, अब वो भागने लगे, अब मैं आपसे पूछता हूं क्या लगता है उसका वेट ज्यादा होगा प्लस या फिर माइनस, कम होगा? ठीक है, ये क्वेश्चन हुआ, ठीक है जी। अब ऑब्जर्व करो उसको, फिर हाइपोथेसिस फॉर्म करो। ऑब्जर्व में क्या आएगा, आपको क्या लगता है कि थोड़े बहुत आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है या फिर जो कॉमन नॉलेज है आपकी, जो बोलते हैं ट्रेडिशनल या लेगेसी नॉलेज है, उसके बेस पे आपने एक नजरिया बना लिया। अब लेकिन साइंटिस्ट मेथड में जो साइंटिफिक मेथड्स है उनमें सिर्फ नजरिए पे या हाइपोथेसिस पे काम नहीं होना है। अब आप उसको प्रूव करने, या तो सही साबित करोगे उसको या गलत सा-, साबित करोगे, आप एक्सपेरिमेंट करेंगे। एक और एग्जाम्पल ले लो, जैसे टाइम का है, अभी आप स्टेशनरी है, स्टैंड स्टिल है, तो टाइम है 5:30, आप ट्रैवल कर रहे हैं ट्रेन में, आप ट्रैवल कर रहे हैं प्लेन में, अगर आप फिजिक्स वगैरह पढ़ी हो तो ये सारी चीज़ें आई होंगी आपके सामने, कुछ नई नहीं है। तो ये टाइम फास्ट रन करेगा, स्लो रन करेगा। अगर आप हॉलीवुड साईफाई मूवीज देखते हो, इंटरस्टेलर वगैरह, तो ये टाइम के कंसेप्ट बहुत दिमाग हिला देते हैं, ऐसा कुछ रहता है, है ना। तो एनीवे एक्सपेरिमेंट करके आप डेटा कलेक्ट करते हो कि आपने क्या पाया, सही था गलत था, उस डेटा को एनालाइज करो सिर्फ। और वो डेटा यहाँ नहीं है कि भाई इंडिया में और हरियाणा में या दिल्ली में एक्सपेरिमेंट कर दिया, नो बॉस, आप इंडिया की बहुत सारी लोकेशंस पे, और उसके बाद फिर इंडिया ही नहीं बाहर भी बहुत सारी कंट्रीज में उसको परफॉर्म करेंगे। उसके बाद आप सिर्फ गर्मियों में नहीं सर्दियों में भी करेंगे, आप सिर्फ दिन में ही नहीं आप रात में भी करेंगे। तो बहुत सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए then you analyse. If after everything अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो आप अपनी रिपोर्ट्स की फाइंडिंग करिए, आप लिखिए, डॉक्यूमेंट करिए, एंड यस अगर आप नहीं है तो दोबारा से शुरू करिए यही सेम सर्कल।
आई होप ये क्लियर है आपको। अब देखते हैं, इसको कनेक्ट करते हैं network में troubleshooting के साथ कि ये network में कैसे हेल्प करता है हमें स्ट्रक्चर troubleshooting में। अब मान लीजिए आपका इंटरनेट नहीं चल रहा, ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे मुझे ये जो यहाँ मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। ओके, तो क्या कर सकते हैं, define problem, internet not working, या फिर आपकी मेल नहीं चल रही, mail not working. Okay, gather information. आपके क्लाइंट्स जो है या आपके जो नॉर्मल यूजर्स हैं, आप नॉन टेक्निकल, वो लोग आपको फोन करते हैं कि मेरा मेल नहीं चल रहा है बॉस, मेल सेंड नहीं हो रहा या रिसीव नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा, आउटलुक का इशू है। तो आप उनसे इंफॉर्मेशन लोगे सबसे पहले कि बॉस प्रॉब्लम क्या है, दिक्कत क्या है। वो कहेगा मेल नहीं चल रहा। आप कहेंगे ओके ये इंटरनेट चल रहा है कि नहीं, है ना, कि भाई यहाँ पे अगर ऐसा क्रॉस है तो इंटरनेट ही नहीं चल रहा तो फिर कुछ भी नहीं चलेगा, मेल मेल क्या। आप कहेंगे कि एक वेबसाइट ओपन करके देख, रन करके देख कि बाकी चीज़ें चल रही है कि नहीं चल रही है, इंटरनेट का कोई इशू है। तो इस तरह से आप इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे और आने वाली स्लाइड्स में हम देखेंगे ये बहुत क्रूशियल स्टेप है, बहुत ज़रूरी है एक अच्छे ट्रबल शूटर, एक अच्छे network इंजीनियर के लिए। यहीं पे बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं। ओके, देन ये हो जाता है, तब आप क्या करते हैं कि ठीक है ये इशू मुझे लग रहा है आपके कहने से और मेरे आइडेंटिफाई करने से, तो ये सॉल्यूशन मुझे लग रहा है कि सबसे पहले ये सॉल्यूशन हमें करके देखना चाहिए। ओके, देन आप इंप्लीमेंट करते हो फिक्स, फिर आप ऑब्जर्व करते हो कि जो आपने किया था उसका रिजल्ट क्या रहा। अब दो चीजें हो सकती है, या तो सेम टू सेम रहे, कुछ भी ना हो, या फिर प्रॉब्लम और ज्यादा बिगड़ जाए, या हो सकता है कि प्रॉब्लम सुधर जाए। तो दो तीन चीजें हैं जो हो सकती है। अगर ठीक है आपको लगा कि हाँ यार बढ़िया हो गया है, सब सेट है, लाइफ बढ़िया, और जो इशू था वो ट्रबल शूट हो गया, तो आप उसको डॉक्यूमेंट करेंगे कि आने वाले टाइम में अगर सेम इशू आता है, और इवन कि आप वहां पे नहीं भी होते, कोई और इंजीनियर आपकी जगह है, या फिर अगर आप भी हैं, क्योंकि हमारी मेमोरी तो फिक्स नहीं है ना कि जो सीख लिया वो भूलेंगे नहीं, कभी भूल सकते हैं ऑब्वियसली, तो हम क्या करते हैं उसको डॉक्यूमेंट करते हैं ताकि उसका नॉलेज बेस को हम आगे यूज कर पाएं। पर अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है, आपका जो चाहते थे ट्रबल शूट वो नहीं हुआ है, आप दोबारा शुरू करेंगे, कुछ और फिक्स ढूंढेंगे। हो सकता है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन गैदर की उसमें गड़बड़ है, आपने जो इंप्लीमेंट किया था फिक्स या जो आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन था उसमें कोई गड़बड़ है, आपने प्रॉब्लम को गलत तरीके से समझा है, आपने सोल्यूशन को गलत, लाइक कि कुछ भी इशू हो सकता है, आप दोबारा से शुरू करेंगे, राइट। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर्ड जो अप्रोच है ये बहुत बहुत हेल्प करती है आपको network troubleshooting में। चलिए थोड़ा सा लेंथ पे डिस्कस करते हैं यहाँ पे। डिफाइन द प्रॉब्लम. तो प्रॉब्लम डिफाइन करने के लिए या डेफिनेशन के लिए आप रिलाई कर सकते हैं दो चीजों पे। देखिए, नॉर्मली जो छोटी मोटी कंपनीज हैं वहाँ पे आप कोई मेल ये टिकटिंग वगैरह टूल्स आप यूज़ नहीं करते, व्हाट्सएप गोल्ड और इस, इस तरह का। आप डायरेक्टली आपको ना यूजर्स कॉल करते हैं, आप जाते हैं, आप प्रॉब्लम देखते हैं, जनरली उनसे पूछते हैं भी क्या दिक्कत हुई थी, क्या सब कुछ है, या फिर आप खुद चेक करते हैं। या फिर बड़ी कंपनीज जो है, जो बड़े एंटरप्राइज, स्पेशली हम किसकी बात कर रहे थे, एंटरप्राइज नेटवर्क्स की, वहां पे लगे रहते हैं आपके S N M P servers, protocols चलती है आपकी, डेटा मॉनिटर होता रहता है, आपके सिसलॉग सर्वर्स लगे हुए हैं, सब कुछ है। आपको एक मेल टाइप का एरर रिपोर्ट आ जाएगी, इवेंट रिपोर्ट, राइट। तो उधर से जब आपको मेल ये आएगी तो आपको पता लग जाएगा कि किस टाइम पे क्या दिक्कत कौन से डिवाइस में हुई है। ओके, अब याद रखिए कि किसी भी केस में जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी वो कभी भी सफिशिएंट नहीं होती है। एटलीस्ट जो आपको चाहिए ना जितनी इन्फॉर्मेशन वो कभी भी नहीं मिलती। आप इस बात को ध्यान में रख के ऑफिस में और या इस तरह की कंपनीज में जाना या इस फील्ड में ही कि आपको जो चाहिए वो हमेशा नहीं मिलेगा। troubleshooting के लिए भी इवन के सब कुछ आपने इंप्लीमेंट कर रखा है, आप इस अप्रोच के साथ जाइए तो आपको और ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी, राइट। और जितना ज़्यादा देखिए मेरे हिसाब से तो ये जो गैदर इंफॉर्मेशन वाला काम है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से। अगर आप मानेंगे, आप अपने एक्सपीरियंस में भी मुझे बताएंगे कुछ सालों के बाद जब हम कभी और किसी वीडियो के थ्रू या हो सकता है मिले हम, तो वहां पे आप बोलेंगे कि sir yes this in part, और not just in like troubleshooting, बहुत सारे आपके करियर के फील्ड ऐसे रहेंगे जहाँ पे ये पार्ट आपको एक अच्छी जॉब ढूंढनी है। मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, जितना उस कंपनी के स्ट्रक्चर के बारे में आप इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे उतनी प्रिपेयर्ड होके जाएंगे आप इंटरव्यू के लिए। जितना आपको लगेगा, अब कोई आईएसपी है वहां पे काम हो रहा है आईएसआईएस पे, और आप, आपने सुना है कि यार ओएसपीएफ यूज होती है ज़्यादातर आईएसपीज में, आप तो गए ना काम से, इंटरव्यू गए आपके हाथ से, क्योंकि वो जाते ही आपसे आईएसआईएस पूछेगा, आपने तो तैयारी ओएसपीएफ की कर रखी है। तो ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल है कि ये बहुत हेल्प करता है आपको गैदर इन्फॉर्मेशन। ठीक है जी, चलिए एक वैसे भी सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ यार कि आपको आपके दोस्त के बारे में किसी और थर्ड पार्टी ने बोल दिया कि यार वो तेरे बारे में ऐसे बोल रहा था, एक बिल्कुल लेमैन एग्जाम्पल है। तो आप क्या करेंगे, इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे पहले या उस पर बिलीव कर लेंगे, सोच के देखिए। तो ये हर जगह लागू होता है, आप इसको याद रखिएगा, इंप्लीमेंट करने की कोशिश करना। अदर मेथड्स, अच्छा ये तो है कि जब आपको कोई कॉल करता है कि भाई ये इशू है, आप एक आईटी मैन है, आईटी वाले बंदे हैं, जिस तरह आप नॉर्मल ऑफिस में बोलते हैं, या आपको एक कोई टिकट या कोई मेल आती है तो आप उसको वेरीफाई करते हैं, पहली चीज़। दूसरा, शो कमांड का डीबग, खैर डीबग तो हम प्रोडक्शन नेटवर्क्स में नहीं यूज़ करते जब तक कि वो network बिल्कुल डाउन ही ना हो, मतलब कुछ और बिगड़ने के चांसेस ही ना हो, पहले इतना बिगड़ा हुआ हो, अदरवाइज हम शो कमांड्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। अगर आप कोई टेलीग्राम पे मेरे साथ जुड़े हो ना चैनल में हमारे network nuggets पे, तो अब एक रिसेंटली एक यूज़र ने एरर डाला था या फिर प्रॉब्लम थी कि पोर्ट सिक्योरिटी में कुछ दिक्कत थी उनको कि वो इनेबल नहीं हो पा रही थी। तो एक दो चीज़ बताने के बाद मैंने क्या किया उनसे कि भाई मुझे रनिंग कॉन्फ़िग भेज दो। तो वो क्यों करते हैं कि जब लगता है कि और ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए मेरे को प्रॉब्लम के बारे में, तो शो रनिंग कॉन्फ़िग, अब show IP interface brief, show flash, whatever जो भी आपको रिक्वायर्ड आउटपुट चाहिए है उसकी शो कमांड के थ्रू आप उसको मांगते हैं। तो राइट, और आप जब कभी भी ऑफिसेज में या कंपनीज में काम करेंगे, प्रोजेक्ट्स पे काम करेंगे, मान लीजिए आपकी कंपनी को ने कोई फायरवॉल, कोई कंट्रोलर खरीदा है, उसमें कोई इश्यू आता है। अब देखिए एक और चीज़ समझिए, troubleshooting सारी ज़रूरी नहीं है कि आपको खुद करनी है। ये हम उस लेवल की बात कर रहे हैं जब आप टेक में बैठे हैं, बिल्कुल टेक्निकल असिस्टेंस वाली जो टीम है ना, जैसे आप खुद बैठे हैं cisco फायरवॉल को troubleshoot करने के लिए cisco के अंदर, और किसी ने आपकी फायरवॉल खरीदी है और वो आपको कॉल करता है कि ये ये इशू है, तो आप क्या बोलेंगे कि बॉस ठीक है, सब कुछ जेन्युइन है, जायज़ है, आप जो कर सकते थे आपने किया। अब उनसे बोलेंगे कि जब सब कुछ नहीं हो रहा है तो आप मुझे ना अपनी रनिंग कॉन्फ़िगरेशन भेज दीजिए, इस तरह से। तो यस, ये हेल्प करती है आपको शो कमांड्स। डीबग मैंने बताया जनरली प्रेफर्ड नहीं करते आप लोग। और भी कुछ टूल्स हैं, पिंग करके देखते हैं, ट्रेस, तो ये सब कुछ डिस्कस करेंगे हम आ, अपनी आने वाली वीडियोस में। ओके, तो अल्टीमेट गोल क्या है? To isolate the problem as quickly and as closely as possible by using the process of elimination. अगर आपने शर्लॉक होम्स मूवीज या आपने सीरियल्स देखे हो तो आप समझ जाएंगे कि इसका क्या मतलब है। जैसे वो बोलता है शर्लॉक होम्स कि जो नहीं हो सकता, जो बचा हुआ है वही पॉसिबल रीजन होता है। तो थोड़ा सा अटपटा है, आप देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग ये एक थियरी है। तो yes, how to gather information. तो how to gather information में ओके, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग स्लाइड मेरे लिए है और मैं आप सबके लिए भी बनाना चाहता हूँ। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं और वर्ल्ड वाइड आप बात करिए, नॉट जस्ट हमारे यहाँ, लोग कनेक्ट नहीं कर पाते हैं ओएसआई मॉडल को रियल प्रैक्टिकल यूजेज से। वो सिर्फ सोचते हैं कि यार ये सिर्फ एग्जाम में और इंटरव्यूज में काम आता है बस, और इसका कोई यूज नहीं है। पर बिलीव में इसका यूज है प्रैक्टिकली। और आप यहाँ समझिए इस चीज़ को कि जो troubleshooting है उसमें ओएसआई मॉडल कैसे काम आता है। So it's a useful tool while gathering information related to network problems. Okay, कैसे? A P S T N D P, सात लेयर्स हैं ओएसआई में। अब प्रॉब्लम गैदर करने के लिए, अब वो प्रॉब्लम आपकी एप्लीकेशन लेयर की भी हो सकती है। मान लो आपकी मेल अगर नहीं चल रही है तो हो सकता है कि आपके जो पोर्ट नंबर्स हैं लाइक 25, आपका 495, इनमें दिक्कत है।
या फिर हो सकता है आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर में दिक्कत है, आपकी network लेयर में दिक्कत है, आईपीज में गड़बड़ है, डीएचसीपी से आईपी नहीं मिल रही, या फिर आपका डीएचसीपी का जो पूल था वो एग्जॉस्ट एग्जॉस्ट हो चुका है, डेटा लिंक में इशू है आपका कोई प्रोटोकॉल का, या फिर आपकी फिजिकल लेयर में इशू है। तो आपको ये सब जानने के लिए या तो आप शुरू कहाँ से करेंगे, एप्लीकेशन लेयर से, या आप शुरू कहाँ से करेंगे, अपनी फिजिकल लेयर से, दैट डिपेंड्स ऑन यू। तो यहाँ ये ओएसआई की तो हेल्प ले रहे हैं ना हम, सोचिए यहाँ देखिए एक बार जरा क्या लिखा हमने, you can either go from top to bottom और बॉटम टू टॉप। आपसे कोई बोलता है, फोन करता है आपको कि मेल इज नॉट वर्किंग, आप सबसे पहले क्या चेक करेंगे बताइए? या तो आप चेक करेंगे आउटलुक की सेटिंग, तो आपने क्या चेक किया, एप्लीकेशन लेयर, या फिर आप चेक करेंगे केबल लगी है कि नहीं लगी है डिवाइस में, स्विच में, राउटर में, तो क्या चेक कर रहे हैं आप, फिजिकल लेयर। तो ये ओएसआई मॉडल ही तो यूज कर रहे हैं हम। दो तरह की ट्रबल शूट अप्रोच आती है, either you go from application to physical और you go from physical to application, top to bottom, bottom to up, दो तरह की troubleshooting अप्रोचेज आप यूज कर सकते हैं, राइट। और लेकिन जो सीजन एक तरह से बोल सकते हैं network इंजीनियर्स हैं, जिनको बहुत टाइम हो गया, बहुत एक्सपीरियंस हो गया है, जो अपने गट पे बिलीव करते हैं, तो वो लोग एक बीच का रास्ता अपनाते हैं कि ना तो हम टॉप टू बॉटम जाते, ना बॉटम टू अप, क्योंकि अगर आप शुरू करते हैं ऊपर से और प्रॉब्लम्स है नीचे की लेयर में, या फिर आप नीचे से शुरू करते हैं प्रॉब्लम्स है ऊपर की लेयर में, तो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो इसलिए वो लोग क्या यूज़ करते हैं, डिवाइड एंड कॉन्कर। ये एक आ, अलग से ही उन दोनों का परफेक्ट बैलेंस आप एक तरह से बोल सकते हैं, बैलेंस्ड अप्रोच है, जिसमें आप अपने एक्सपीरियंस के बेस पे, अपनी एक बोलते हैं ना कि इंटरनल इंट्यूशन के बेस पे बोलते हैं कि हाँ यार यहाँ इशू हो सकता है, तो चलिए इस लेयर से शुरू करते हैं और फिर वहाँ के बेसिस पे। अब मान लो जैसे मेल का ही एग्जाम्पल है, तो ये क्या बोलता है कि mail not working, can you ping your mail server. अगर आप अपने मेल सर्वर को पिंग कर पा रहे हैं, ओके, मान लो जो भी आपकी आईपी थी सर्वर की, इसका मतलब आपका network लेयर तक का सब कुछ ओके रिपोर्ट है, आपको नीचे की साइड नहीं जाना, अब क्या करेंगे आप ऊपर की साइड। लेकिन अगर आपका पिंग ही नहीं इनेबल है, पिंग ही नहीं सक्सेसफुल है, तो आपको पता है कि यार दिक्कत नीचे की लेयर्स में है, then you will go down. तो इस तरह से आप एक perfect balance, divide and conquer इसको बोलते हैं। आई थिंक इसको स्प्लिट मेथड भी बोलते हैं, I don't know half split कुछ ऐसा करके ही बोलते हैं, बट यस बेसिकली इसको अभी जो नाम ज्यादातर लोग याद रखते हैं that is divide and conquer, half split method I think बोलते हैं इसको। देन ओके, गैदर किया इंफॉर्मेशन आपने, प्रॉब्लम को डिफाइन किया, अब हमें क्या करना है थर्ड स्टेप पे, मेरे को बिल्कुल क्लोजली पता चल चुका है कि एग्जैक्टली ये वाला इशू है, अब मुझे करना क्या है, उसका सोल्यूशन क्या करना है, राइट। तो most of the time up to this point the problem is almost isolated, तो पता चल चुका है, और एक हम अपना एक माइंड में ना इमेज बना लेते हैं, एक फॉर्मुलेटेड कि भाई हाँ ये करना है मेरे को, ये सोल्यूशन हो सकता है इसका। ओके, सो What you are going to do about this particular problem. अब आपको कुछ चेंजेस करने हैं, तो यहाँ पे जो troubleshooting में आएगा main point that is change control, और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, की एलिमेंट। वाई? क्योंकि देखिए इसके अंदर क्या क्या आता है कि जो फिक्स आपको इंप्लीमेंट करना है उसको क्लियरली डिफाइन करिए। यहाँ पे आपके घर के इंटरनेट की बात नहीं हो रही है, ये एक एंटरप्राइज network है जहाँ पे आपके hundreds and thousands of employees और उनकी प्रोडक्टिविटी, उनकी परफॉर्मेंस डिपेंड कर रही है यहाँ पे, और जिसके बेसिस पे रिवेन्यू डिपेंड कर रहा है उस एंटरप्राइज का। तो उस लिहाज से आपको सोच के चलना है, उसको इंप्लीमेंट करना है, फिर देखना है कि वो काम हुआ या नहीं हुआ। अगर हाँ तो बेहतरीन, आगे बढ़िए, अगर नहीं तो रोल बैक कीजिए। अब इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ प्रैक्टिकली होता है क्या है कंपनीज के अंदर। आप जब बोलते हैं ना, आपके पास कोई इश्यू आता है कि ये प्रॉब्लम है, और अगर इवन प्रॉब्लम भी नहीं है, आपको अपग्रेड भी करने हैं, तब भी ये अप्रोच यूज करते हैं कि बॉस मेरे को क्या करना है, ये वाला ट्रबल शूट या ये वाला अपग्रेड करना है। तो आप क्या करेंगे, मेल करेंगे प्रॉपर एक प्लान ऑफ एक्शन के साथ, और उस प्लान ऑफ एक्शन में आप लिखेंगे बाकायदा कि अगर जो मैं करना चाह रहा हूं being a senior network engineer और बीइंग ए ट्रबल शूटर, अगर वो नहीं होता है तो मेरा बैकअप प्लान क्या है, उसको बोलते हैं रोल बैक। तो आपसे हमेशा एक्सपेक्टेड होगा कि अगर वर्स्ट केस सिनेरियो सब खराब रहता है, कुछ भी इंप्रूव नहीं होता है, तो आप जो कंडीशन पहले थी आप वो उस पर वापस आ सकते हैं कि नहीं। विंडोज़ में अगर आपने कभी ट्रबल शूट किया हो तो एक रिस्टोर पॉइंट रहता है, रिस्टोर पॉइंट क्रिएट होते हैं और ऑटोमेटिक भी और आप भी कर सकते हैं। आप कुछ ठीक करना चाहते हैं, कोई रिकवरी करना चाहते हैं, और अगर वो ना हो पाए तो एटलीस्ट हम रिस्टोर ऑप्शन पे जाके उसको रिस्टोर करके पहले वाली कंडीशन पे तो ला सकते हैं। तो यही आपको network में भी मेक श्योर करना है कि आप रोल बैक की कंडीशन में हैं या नहीं है। और याद रखिए, एक टाइम पे एक ही वेरिएबल चेंज करिए, that is a great solution. एक साथ कई सारी चीजें करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि प्रॉब्लम जो सुधरी है वो किस सोल्यूशन से सुधरी है या फिर जो ज्यादा बिगड़ी है वो किस वजह से, तो आप उसको डॉक्यूमेंट भी नहीं कर पाएंगे प्रॉपरली। सोचिए इस वाली बात को भी, ठीक है। ओके, तो ये कुछ ऐसा है, अगर आप हार्डवेयर ट्रबल शूट करते हैं जैसे, और बी एस ओ डी जो अगर बोलते हैं ना ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ, बिल्कुल ब्लू कलर और कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, उसके ट्रबल शूट आते हैं। आप हार्डवेयर का प्रॉब्लम रहता है ज़्यादातर, आप रैम चेंज करके देखिए, आप सीपीयू चेंज करके देखिए, आप अपनी जो और भी हार्ड, हार्डवेयर आपने रिसेंटली अपग्रेड किया हो उसको चेंज करके देखिए। अगर आप एक एक करके करेंगे तो आपको पता चलेगा एग्जैक्टली रैम का इशू था या किसी डिवाइस का इशू था, हार्ड ड्राइव का। बट अगर आपने हार्ड ड्राइव भी चेंज कर दी, रैम भी चेंज कर दी, प्रॉब्लम ठीक होगी, आपको कभी पता ही नहीं चलेगा कि दिक्कत एक्चुअली हार्ड ड्राइव में थी या रैम में थी।
ओके then, तो उसके बाद हम चलते हैं ऑब्जर्व द रिजल्ट्स। आपने प्रॉब्लम ढूंढा, उसका इंप्लीमेंट फिक्स किया और उसके बाद अब आप रिजल्ट्स की तरफ बढ़ेंगे। तो डिपेंड करता है कि किस तरह की प्रॉब्लम आपके पास थी, कोई सिंपल प्रॉब्लम थी या कॉम्प्लेक्स, तो उसी के बेस पे आपका वेरिफिकेशन जो होगा वो भी आइदर सिंपल और कॉम्प्लेक्स। अगेन सेम एग्जांपल लेते हैं, आपने सॉल्व कर दी प्रॉब्लम, फैंटेस्टिक। अब क्या हो सकता है, आपने ये सॉल्व करने का मतलब है कि आपने अपने एंड से फिक्स को इंप्लीमेंट कर दिया। अब क्या हुआ है, तो यूजर्स आर एक्सट्रीमली हैप्पी, बहुत बढ़िया है कि आपने तो यार दिन बचा लिया बंदों का, प्रोडक्टिविटी बचाई, आपने पैसा बचाया एंड फैंटेस्टिक। अब और क्या हो सकता है, ये नहीं हुआ, ये हो गया, you made the situation worst. पहले तो सिर्फ ईमेल नहीं चल रहा था, अब ईमेल भी नहीं चल रही और वीडियो भी नहीं आपकी स्ट्रीम हो पा रही है, तो ये तो वर्स्ट है। उसके बाद या फिर क्या हो सकता है, मेल प्रॉपरली चल रही है पहले, लेकिन कॉन्फ्रेंसिंग वीडियो क्वालिटी वगैरह सही थी, लेकिन अब उसमें इशू है उस क्वालिटी में। तो समझिए ये कुछ भी हो सकता है, आपको इन सब के लिए प्रिपेयर रहना। सो, ये कोई वन टाइम प्रोसेस नहीं है, ये आपको लगातार लगातार, इसलिए मैंने बोला था troubleshooting doesn't mean to find one problem और सुलझा दो उसको, निपटा दो। नो, आपको हमेशा अपग्रेड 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 करते रहना पड़ेगा, right? So you need to keep evolving with every issue and so does your network. आपको इवॉल्व होते रहना है as a human being, as a network engineer, और आपके network को भी। नाउ अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो क्या, जो हमारा पहला इशू था, आ, दू, दूसरा इशू था कि प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुई है, अब क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आप सोच के देखिए। आप कुछ करना चाह रहे हैं और नहीं हुआ। आप सपोज करिए आपने इंटरव्यू देना है, आपको जॉब करनी है, अब आपने इंटरव्यू दिया, जॉब नहीं मिली, क्या गड़बड़ हो सकती है, समझिए। Did you misread the problem? Actually शुरू में जो आपने सुना कि भाई मेल काम नहीं कर रही है, तो वो जो इंफॉर्मेशन आपको मिली थी और जिस तरह का फॉर्मुलेट किया आपने सोल्यूशन, वहां गड़बड़ थी, या फिर आपको प्रॉब्लम समझने में गड़बड़ थी, कहां पे दिक्कत थी? ठीक है, जो मैंने एग्जांपल दिया था O S P F I S I S वाला, उस तरह का कुछ हो गया आपके साथ। तो इसीलिए जो शुरू का प्रोसेस था, जो शुरू का जो पार्ट है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इंफॉर्मेशन गैदरिंग, सुनना, बताना अच्छे से। एक चीज़ समझ लीजिए, मैं थोड़ा सा और थोड़ा आप कहेंगे फिलोसॉफिकल हो जाते हैं सर, बात बात पे भावुक हो जाते हैं, लेकिन ज़रूरी है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कि हमारा जो माइंड है ना, थोड़ा सा उसको कोशिश करिए। मैं थोड़ा रिलेट करता हूँ फिलोसफी और एक्चुअल टेक्निकल साइंटिफिक चीज़ों से। मेरे माइंड को ना इवॉल्व होने से और ग्रेटनेस से मतलब नहीं है। आप समझना इस चीज़ को, थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी लगेगी, अजीब लगेगी, बट यस दैट्स ट्रू। इसको मतलब है सिर्फ सर्वाइवल से।
ये सिर्फ उन्हीं फैक्टर्स को देखता है, सुनता है, समझता है और प्रोसेस करता है जो इसके जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है। मेरे आसपास हज़ारों चीज़ें हो रही होंगी, लेकिन मैं सिर्फ काम की चीज़ों को देखूंगा। अब डिपेंडिंग अपॉन उस टाइम आपका मूड कैसा था, उस टाइम आप किस सिंक में थे, आप उसी तरह की बातें सुनेंगे जो आप सुनना चाहते हैं। तो हो सकता है वहां पे आपसे गड़बड़ी हुई हो, और हो सकता है बहुत बार होता है क्लाइंट्स की बताने वाले की प्रॉब्लम नहीं, आपके ऊपर भी रह सकता है। तो really it can be the, आपको लगेगा कि हाँ यार ये थोड़े ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है, नहीं हो सकता है। आपको over the time, over experience ये पता चलेगी चीजें। Then did you overlook some important variables, क्या फिर आपने जल्दबाजी में, या फिर भाई मैं तो मास्टर हूं troubleshooting का ना यार ये तो हो ही नहीं सकता, ये नहीं करने का, और ये प्रॉब्लम है, ये सोल्यूशन होगा, नहीं। बहुत बार स्टूपिड मिस्टेक्स भी होती हैं बहुत अच्छे network इंजीनियर से, बिलीव मी, आपको फेस करना पड़ेगा, फेस करेंगे ये सारी चीजें। ओके, देन आपने जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन फॉर्मुलेट किया था, कहीं उसमें तो कोई गड़बड़ नहीं थी। तो एनीवे anyway, कोई भी इश्यू हो सकता है, तो कोई घबराने की कोई बड़ी बात नहीं है, बट आपके पास रोल बैक प्लान होना चाहिए। अब यहाँ पे फिर बात वही आती है, you need to gather more and more information before making any further changes. तो अब आप देखिए क्यों मैं बोलता हूं कि गैदरिंग इंफॉर्मेशन वाला इतना इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप यहां इसको शुरू से ही एक बेहतरीन तरीके से प्रॉपर नहीं करते तो घूम फिर के आपको वहीं आना है, इसके अलावा कहीं बात बन ही नहीं सकती है, राइट। तो you need to ask yourself some critical question. खुद से पूछिए कुछ क्वेश्चन, कैसे क्वेश्चन कि भाई जो सिचुएशन मैंने चेंज की है और जो सिचुएशन में चेंजेस आए हैं एक्चुअली मेरे फिक्स अप्लाई करने के बाद, अगर जो सिचुएशन चेंज हुई, ठीक है, तो वो बेहतर के लिए हुई या बुरा हुआ। ओके, अगर चेंज नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई। सोचना थोड़ा इसको, आ, हो सकता है मैंने हिंदी बोलने में थोड़ी गड़बड़ कर दी हो, बट आप आ, इनको हिंदी में कोशिश करिए इसका मीनिंग निकालने की, and you will understand okay क्या कहना चाह रहा हूं मैं, राइट। ठीक है, तो कुछ समझदार लोगों ने कहा है जिस तरह के क्वेश्चन आप खुद से और दूसरों से पूछते हैं तो आपकी ज़िंदगी की जो क्वालिटी है बहुत हद तक उस पर डिपेंड करती है। And yes, over the time of your career you will realise this, believe me. और networking भी कोई अछूता नहीं है इससे, इसमें भी वही है। रिलेट करता हूं थोड़ा सा, इंटरव्यू के लास्ट में जनरली समझदार इंटरव्यूअर ये पूछते हैं आपसे कि क्या हमारे लिए आपके पास कोई सवाल है, और यहाँ पे जो आपका रिस्पॉन्स होगा ना वो बहुत कुछ डिसाइड करेगा आपकी पर्सनैलिटी के बारे में, आपके सिलेक्शन के बारे में। एक तो tell me about yourself and do you have any question for us, ये बहुत कुछ डिसाइड करते हैं आपके सिलेक्शन के बारे में, राइट। तो काम करिएगा इसके ऊपर।
ओके, फाइनली फिर सब कुछ जब हो गया, और डॉक्यूमेंट द फिक्स का मतलब है कि आपने जो किया वो सही किया और जो होना चाहिए था आउटपुट वही रही, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, बेहतर है, दैट्स इट, फैंटास्टिक। अब आपको उसको डॉक्यूमेंट करना है। मीन्स अगर आप डॉक्यूमेंट, ये कहावत है, आप जब कॉर्पोरेट में जाएंगे एंटरप्राइजेज में, ये बहुत सुनने को मिलेगा, गालियां पड़ेंगी, आपको डांट पड़ेगी, फाइनली आप तब सीखोगे, मेरे बोलने से या यहाँ पे लिखा होने से नहीं सीखोगे, बट सीख जाओगे धीरे धीरे, जरूरी है सीखना। एनीवे, डॉक्यूमेंट जब तक आप कोई काम नहीं करोगे समझ लो आपने कुछ किया ही नहीं, इंडस्ट्री में ऐसा ही चलता है। ओके, सो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आपके लिए सब कुछ है एक प्रॉपर चेंज कंट्रोल के लिए। इससे क्या आपके लिए एक नॉलेज बेस क्रिएट होता है आपके लिए, आपकी कंपनी के लिए और आने वाले इंजीनियर्स के लिए। तो आपकी गैर हाजिरी में और आपकी भूलने की स्थिति में आप इसको यूज़ कर सकते हैं कभी भी, हमेशा। कभी कोई नया प्रॉब्लम आता है तो उसके लिए आपको दोबारा वो ट्रबल शूट, एक जो अप्रोच थी ना हमारी, क्या बोलते थे उसको, साइंटिफिक अप्रोच, ये वाली स्ट्रक्चर्ड अप्रोच, वो यूज़ करिए। अदरवाइज अगर रिपीटेटिव प्रॉब्लम्स हैं तो आपको, आप कहीं जाएंगे ना, जैसे इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन में नोक है जैसे, वहाँ पे आपको ऐसे नोटिस लगे मिलेंगे। आप कॉल सेंटर में भी जाएंगे ना, आपको ऐसे वो लगे मिलेंगे आपके डॉक्यूमेंट, आपकी चेयर के बोलते हैं ना, जो आपका डेस्क है, कैबिन है, उसमें, और उसमें लिखा रहेगा। अगर कोई कस्टमर कॉल करता है, मान लो ये नहीं हो रहा, तो आप उसको पढ़ के फटाफट फटाफट बोल देंगे ये करो, ये करो, ये करो। अच्छा ये नहीं हो रहा तो उसके लिए ये सारा आपके सामने लिखा हुआ है। ये कब है? जब आपने डॉक्यूमेंट, आपसे पहले वाले इंजीनियर्स ने डॉक्यूमेंट करके रखा हुआ है। बहुत कम ऐसे scenarios होते हैं जब आपको कुछ नई प्रॉब्लम मिले, राइट। तो ये तब के लिए है document the fix. Okay, so yes, never forget this, never never. अगर हमारे पूर्वजों ने, हमारे जो इतिहासकारों ने, जो जिन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी, जिन्होंने ज़िंदगी आसान बनाई, जिन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, डिस्कवरीज की, अगर उन्होंने नहीं लिखा होता तो हमें और आपको वो सारी खोज दोबारा करनी पड़ती। सोच के देखिए, जीरो से शुरू करना पड़ता हर एक जनरेशन को। ओके, तो ये वीडियो आई थिंक काफ़ी लंबी हो चुकी है, मैंने सोचा नहीं था इतना टाइम हो जाएगा, but anyway it's really interesting for me at least. तो कमेंट्स में बताइए आपके लिए कैसा है ये एक्सपीरियंस इस वीडियो का। तो ओके, इसमें करने क्या वाले हम इस कोर्स में, तो ये तो सिर्फ इंट्रोडक्शन था, हम इंक्लूड क्या-क्या करने वाले हैं। तो जनरल troubleshooting रहेगी, इंटरनेट नहीं चल रहा, स्लो है, हार्डवेयर का, सॉफ्टवेयर का, network का इश्यूज है, राइट। और फिर आता है हमारा नेटवर्किंग के रिगार्डिंग। मैं सिर्फ इसमें नेटवर्किंग CCNA के troubleshooting नहीं, मैं नॉर्मल इंटरनेट की भी ट्रबल शूट डालना चाहता हूँ। और फिर ये CCNA का ट्रबल शूट आप देख पा रहे हैं, सारे कंटेंट जो हमारे CCNA के हैं। फिर LAN, WAN, MAN, wired, wireless सब कुछ रहेगा, और फिर कुछ मिसलेनियस आपकी troubleshooting पार्ट रहेंगी। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियोस में इस सीरीज़ की और बाकी सीरीज़ की।
And if there is any suggestion, कुछ है जो आप शेयर करना चाहते हैं, कुछ और कोई तरीका, कोई और ऐसी इम्प्लीमेंटेशन जो हम कर सकें जिससे चैनल और ये जो कंटेंट है और बेहतर हो सके आपके लिए, तो प्लीज़ लेट मी नो। मेरी मेल आपको पता है networknuggets4u@gmail.com। And yes, अगर आपको ये वर्थ लगता है चैनल, ये इन्फॉर्मेशन, ये नॉलेज बेस, तो please do share with your friends and relatives और जो भी नीड में है। एंड यस, आपको आ, आ, ये पीडीएफ्स अगर आपको चाहिए एंड लास्ट थिंग, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं same. And I hope to see you guys in next video. Bye bye, take care. तो सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए।